हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Amit Sahar और आज की इस नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में हम बात करने वाले हैं copright clam के बारे में कि copright clam kya hota hai और साथ ही साथ इससे हमारे चैनल पे क्या फर्क पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम आपको यही सिखाने वाले हैं, यानी कि यही बताने वाले हैं। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो यूट्यूब से रिलेटेड देखना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं और copright clam kya hota hai आपको हम बताते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि copright clam हमारे यूट्यूब चैनल पर क्यों आता है। तो इससे ये होता है कि जैसे अगर आप हमारी कंटेंट को यूज करते हैं तो आपके पास copright clam आएगा। सिंपल सी भाषा में कहें तो किसी दूसरे व्यक्ति का कंटेंट अगर आप यूज करते हो तो आपके पास copright clam आएगा। जैसे कि आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हो और इसी वीडियो को आप अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर लें तो मैं क्या करूंगा कि आपके पास क्लेम दे दूंगा, यानी कि आपने हमारे वीडियो को यूज किया है, किसी दूसरे व्यक्ति के कंटेंट को आपने यूज किया है, तो सिंपल सी बात है कि जिस व्यक्ति का कंटेंट आपने यूज किया है वह व्यक्ति आपके ऊपर copright clam ठोक देगा, यानी कि copright clam दे देगा। तो ऐसे में अगर आप हमारी वीडियो या किसी भी व्यक्ति का वीडियो यूज करते हो तो वो आपके ऊपर copright clam दे सकता है। अगर आप copright clam से बचना चाहते हैं तो आपको अपना खुद का कंटेंट यूज करना है। जैसे कि मैं अपना खुद का कंटेंट यूज कर रहा हूँ, इस वीडियो में मेरी खुद की वॉइस है, खुद की फेस है, खुद की ये बॉडी है, ये सारा कुछ मैंने खुद का यूज किया है। इससे मेरे वीडियो पे copright clam नहीं आ सकता है जब तक कि मैं किसी दूसरे व्यक्ति का कोई चीज़ यूज नहीं करता अपने वीडियो में। अब मैं बता दूं कि आपको copright clam के बारे में सिंपल सा फंडा पता चल गया होगा कि किसी भी दूसरे व्यक्ति का अगर हम कंटेंट यूज करते हैं तो copright clam हमारे यूट्यूब चैनल पे आएगा। अब आपको ये पता चल चुका होगा, लेकिन इस बात का ध्यान नहीं होगा कि copright clam से क्या फायदे हैं और घाटे हैं। तो मैं बता दूं कि copright clam से कोई घाटा नहीं है, लेकिन कुछ कुछ परसेंटेज में घाटा हो सकता है। जैसे कि अगर आपके यूट्यूब चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल है और आपने किसी दूसरे व्यक्ति का वीडियो अपलोड कर दिया अपने यूट्यूब चैनल पर और उस वीडियो पे काफी ज्यादा व्यूज आ गया और साथ ही साथ उस वीडियो से काफी ज्यादा इनकम जनरेट हो चुका है, तो जिस व्यक्ति का आपने वीडियो यूज किया है अगर वह व्यक्ति आपके ऊपर copright clam दे देता है तो उसका जो अर्निंग है, यानी कि आपने जो वीडियो यूज किया था वह किसी दूसरे व्यक्ति का वीडियो था और उस व्यक्ति ने, जिस व्यक्ति का वह वीडियो था उसने copright clam आपके ऊपर दे दिया क्योंकि आपने किसी दूसरे व्यक्ति का कंटेंट यूज किया था। अब इससे ये घाटा होगा कि जितना अर्निंग हुआ है उस वीडियो पे वे सारे अर्निंग किसके पास चला जाएगा, जिसका ओरिजिनल वो वीडियो है उसके पास। इसलिए आपको खुद का कंटेंट यूज करना है। तो दोस्तों, हमें आशा है कि आज की इस नए और इंटरेस्टिंग वीडियो से आपको ये पता चला होगा कि copright clam kya hota hai और कैसे copright clam आपके वीडियो पर आता है और copright clam से बचने के लिए क्या उपाय है। आज की इस वीडियो से आपको ये सारा कुछ जरूर पता चला होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और उन दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जिन्हें इन वीडियो की जरूरत है। तो आज के लिए इतना ही। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर।